नमस्कार दोस्तों तो ये हमारा जो डिजाइन आफ रसी सी बीम है उसका ये फिफ्थ चेप्टर है मतलब आर्सी सी डिजाइन का ये मतलब फस्ट चेप्टर है और फिफ्थ टोपिक है तो इसमें हम लोग आज बात करेंगे न्यूटरल एक्सिस अफ बीम सेक्शन की ठीक है ये क्या होता है तो दोस्तों क्या होता है कि जब भी हम लोग डिजाइन करते हैं तो हमको एक बیलेंस सेक्शन डिजाइन करना पढ़ता है मतलब जिसमें टेंशन औनों इक्वली डिस्टिबिउट हो चे थे हमारा एक भीम का सेक्षन है और इसमें अब एक जोन होता है एक »छ जोन हम लोग क्माल सकते हैं कि इस जोन होता है उसके उपर का यूपर आज इन्द करता है उसके निचे का पॉर्चन है ऊम लोग नेगलेक कर देते हैं उसको compression में count नहीं करते हैं ठीक है न को आ जाता है इसको इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं तो यह मतलब जो टेंशन जोन और कम्प्रेशन जोन को अलग कर दे अब किस तरीके से जैसा कि मैंने आपको बोला कि बैलेंस सेक्षन क्या होता है है ना तो जब मैं बैलेंस सेक्षन की बात कर रहा हूं तो बैलेंस सेक्षन वो होता है जिसमें हमारा जो कम्प्रेशन है वो टेंशन है दोनों एक साथ डेवलप होते हैं है ना मतलब जब हमारा उपर कम्प्रेशन हो जाता है तब हमारा टेंशन भी नीचे की तरब पहुंच जाना चाहिये ठीक है ना उस तरीके से एक हम लोग göra balance section बनाते हैं उसको हम लोग economical section बोलते हैं ठीक है मतलब उसमें हमारा compression जब जो हमारा highest level उस पे पहुँच जाए तो उसी level पे हमारा tension भी पहुँच जाना चाहिए उसी time पे ठीक है ना उसको हम लोग बोलते हैं balance section और जो axis इस तरीके के section को दो हिस्सों में divide करता है उसको हम लोग neutral axis बोलते हैं ठीक है ना फिर या फिर दूसरे word में आप यह कह सकते हैं कि जहां पर ना तो tension आ रहा हो ना ही compression आ रहा हो वो axis जहां पर tension भी ना रहा हो और वहां पर compression भी नहीं आ रहा हो उस axis को हम लोग बोलते हैं neutral axis बतलब यहां पर tension भी 0 होगा है ना tension भी यहां पर 0 होगा और compression भी यहां भी 0 होगा ठीक है ना यहां फिर इसको आप एक center of gravity भी कह सकते हैं ठीक है ना यहां पर center of gravity जहाँ पर compression भी 0 और tension भी 0 तो इसको बोलते हैं हम लोग neutral axis और एक balance section design करने के लिए हम लोगों को neutral axis को जानना बहुत जरूरी है जब तक हम लोग neutral axis नहीं find out कर सकते हैं तब तक हम लोग एक balance section design नहीं कर सकते हैं अब इसका काम क्या होगा आगे हम लोगों ने इतना तो समझ लिया कि यह neutral axis यहाँ पर निकालना है हम लोगों लेकिन क्यों निकालना है इससे हम लोग क्या करने वाले आगे तो अब देखिए मैं आपको छोटे सी चीज से समझाता हूं मैं यहाँ पर कहां तक हमारे tension zone तक जैसे कि मैंने यहाँ पर reinforcement place किये हुए है तो इस tension zone तक की depth यहाँ पर d है अब क्या होगा कि अब क्या होता है कि जैसे कि हम लोगों ने assumptions पढ़ें पिछले वीडियो में हम लोगों ने assumptions पढ़ें न टाइप सब्सक्राइब और assumptions तो अगर आपने देखा हो वीडियो देख लिया हो आपने तो ठीक है कोई बात में आपको समझ में आ जाएगा लेकिन नहीं देखा हो तो उसको पहले आप देख लो ठीक है ना ऊपर लिंक आ रहा है राइट सेट के लिंक पर आप लोग क्लिक लिया ता तो वही assumption यहाँ पर हम लोगों को यूज में लेना है अब माल लिजे कि कोई neutral axis है यहाँ पर माल लेते हैं कि एक neutral axis है जहाँ पर हमारे stresses और strengths यहाँ पर zero हो रहे हैं तो मैं कुछ इस तरीक से यहाँ पर इसको लिख लेता हूं ठीक है और यहाँ पर हम लोग एक strength का relationship और एक strength का relationship यहाँ पर हम लोग बनाते हैं तो अब यहाँ पर एक मैं straight line खिषता हूं ठीक है और यह एक straight line यह ग्राफिकल representation हो यह ध्यान रखना ठीक है ना यह एक graphical representation है कि यह हमारा यह क्या होगा concrete में इधर में क्या होगा कि concrete का strength कितना हुआ और इधर में हमारा still का strength कितना हुआ ठीक है ना तो अब यह देखो straight line यह ग्राफ भी straight line रिप्रेजेंट कर रहा है और इधर में यह ग्राफ भी straight line रिप्रेजेंट कर रहा है और यहाँ पर देखो कुछ भी नही सब कुछ 0 है, तो यह एक neutral axis हो गया, ठीक है ना, इसलिए इसको हम लोग neutral axis बोलते हैं, N A बोल सकते हैं इसको, ठीक है ना, अब यहाँ पे, कुछ यहाँ पे आपको terms याद रखने पड़ेगी, जैसे कि, जो हम लोग यहाँ पे लेंगे अभी, तो जैसे कि, हम लोग क्या लेंगे कि C, C हम लोग use करेंगे कि compressive strength, compressive strength, compressive stress, sorry, in concrete, ठीक है ना, तो जैसा कि मैंने आपको बताए था, कि जो हमारा compressive stress है, वो उपर की तरह भी काम करेगा, नीचे उसका कुछ काम नहीं है, क्योंकि compression area यह है, ठीक है ना, तो हम लोग को compressive stress, इसी area में लेके चलना है, ठीक है न, नीचे की तरफ नहीं जाना है, क्योंकि यहाँ पे 0 रहेगा, यह पूरे tension zone आ जाता है नीचे की तरफ, यह पूरा compression zone होता है, इसलिए हम लोग यह ही पे इसका use करेंगे, ठीक है न, और फिर वैसे ही, T का मतलब होगा tensile stress, यह किस में? Still में, ठीक है न, यह दो time हो गए, उसके लावा हम लोग क्या क्या use करेंगे, यहाँ पे हम लोग ने B use किया और D use किया, तो इसका तो आपको समझ में आ गया, B और D का मतलब क्या है, B मतलब breadth of beam, यह width of beam के लिजियो, D मतलब depth of beam, ठीक है न, जहां तक हमारा reinforcement महां तक की depth, ठीक है उसके लावा यहाँ पे हम लोग term use करेंगे N, N यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं, यह neutral axis की depth हम लोग बोल सकते हैं, कहां से, from the top, ठीक है न, तो depth of beam, depth of neutral axis, from the top, okay, from the top, ठीक है N, और इसको हम लोग KD से denote करते हैं, है न, KD मतलब कि एक factor हो गया, जैसे पूरी depth हो गई, तो उसका एक कुछ proportion, ठीक है न, कुछ proportion उसको हम लोग, कि हम लोगों एक factor ले लिया, कुछ भी factor हो सकता है, कि D का इतना times, हमारा, जो हमारा N है, ठीक है न, तो उसको N equal to KD हम लोग लिखते हैं, ठीक है न, जैसे कि माल लिजे की कोई भी beam है, इसको थोड़ा easy way में इस तरीके से समझ सकते हैं, हम लोग की कोई भी beam है, उसको हम लोगों ने 10 पार्ट में divide कर लिया, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, जितने भी हो लिए हैं, ठीक है न, तो अब ये वाला हिस्सा कितना होगा, 0.1, जैसे माल लिजे कि ये पूरी D है, तो ये कितनी भी 0.1D, है न, एक हिसा, दस में से एक हिसा 0.1D हुआ न, उसी तरीके से हम लोग, हम लोग पता है निए कि कितने हिसों में divide हो रहा है, ठीक है न, इसलिए हम लोगों ने factor लिया है, ठीक है न, KD, ठीक है, तो ये इस तरीके से होगा, अब उसके बार में, A.S.T, area of steel, ठीक है, या फिर area of steel या फिर area of tensile reinforcement, ओके, तो ये area of tensile reinforcement या, फिर area of steel, दोनों में से आप कुछ भी बोल लिजी इसको, ठीक है न, तो अब देखो, जैसा कि हम लोग balance section की बात कर रहे हैं, तो उसमें क्या भी, यहाँ पर क्या resultant force, 0 है, मतलब क्या, कि यहाँ से stress, जितना भी होगा extreme तक, और यहाँ से stress होगा, जितना भी हमारा, नीचे तक, वो दोनों बराबर होंगे, तब ही तो balance section होगा न, क्योंकि दोनों एक साथ पहुँच रहे हैं, दोनों की value एक जिसी है, है न, तो इसलिए क्या कि total compression equal to, तो हम लोग बोल सकते हैं कि total compression equal to total tension, इसको इस तरीके से बोल सकते हैं, अब यह तो मैंने strength का ही बनाया था, एक और मैं यहाँ पर बना देता हूँ, stress का, ठीक है न, यह कुछ इस तरीके से, इसको मैं लिख देता हूँ C, और अब इसको में T लिख हुआ, या फिर दूसरा इसको कुछ लिखूंगा, देखो, अब अगर मैं T लिखता हूँ, तो वो still के term में होगा, मुझे इसको क्या करना है, concrete के term में इसको replace करना है, और आप लोगोंने modular ratio पढ़ा ही है, अगर आपने वो भी नहीं पढ़ा है, और आप पहले बार देख र पढ़ेगा इसको, तभी वो equivalent area concrete के term में निकल गाएगा, ठीक है ना, इसको एक बार समझ देना आप, ठीक है न, अगर यह C है तो यह concrete के term में T by M होगा, ठीक है न, आप लोगोंने पढ़ी था न, M equal to T by C, यह पढ़ा है हम लोगोंने, ठीक है न, और इसका क्या था, ES by EC, ठाना, ऐसी करके कुछ, ठीक है और यह भी T by C हो गया, इसलिए C equal to T by M हम लोगोंने लिखा, इन term साब equivalent area, ठीक है, अब हमको क्या करना है अब देखी, यहाँ पे इसका एक resultant force act होगा, ठीक है न, यहाँ पे 0 है, और यहाँ पे कितना C है, तो यहाँ पे हम लोग इसका एक result resultant लेना चाहे तो कितना होगा, इसका एक average निकालेंगे हम लोग C plus 0 divided by 2, मतलब C by 2 इसका resultant force हो गया, ठीक है न, यहाँ पे लगने वाला C by 2, ठीक है और यहाँ पे यह KD होगे, N equal to KD, ठीक है और यह कितना यहाँ तक D, तो यह नीचे वाला कितना हो जागा, D minus KD, D से लेकिए और यहाँ तक, मतलब यह इसके पहला बनाना था, थोड़ा नीचे आ गया है, ठीक है, तो यह D minus KD यह नीचे वाला हो गया, तो अब देखो, अब यह नीचे में भी क्या होगा, देखो, अब यहाँ पे तो पूरे में तो पूरा टेंचन एक्ट करनी रहा है, ट अब यह में, ठीक है ना, और इसको हम लोग EQUIVALENT ERIYA के टर्म में, अगर AST है, इसको हम लोग वापस से EQUIVALENT ERIYA के अगर टर्म में इसको लिखना चाहे, तो हम लोग कैसे लिखते है, AST रहता है, और जब मोडूलर रेशो आ जाता है, इसमें तो उसको फिर हम लोग M AST ल तो अब देखो, यहाँ पर हम लोगों के लिए EQUIVALENT ERIYA के लिखना है, तो अब यहाँ पर हम लोगों के लिए EQUIVALENT ERIYA के लिखना है, तो अब यह क्या हो जाएगा, मतलब 1 by 2 C EQUAL TO AST, यह हो गया, अब यह तो हो गया, इसको फोर्स की टम में हम लोग कनवर्ट करेंगे, तो क्या बनेगा, देखो, 1 by 2 into force, मतलब कितना हो जाएगा, फोर्स की टम में अगर इसको हम लोग करें, तो क्या होता है, stress into area, ठीक है न, तो यह C हो गया, अब area कितना, यह कितना हो गया, B into KD, उपर कही रहे कितना हो गया, B into KD, तो हम यहाँ पर लिखेंगे, B into KD, और इधर में, और सोरी, यह AST नहीं, यह T, ठीक है न, यह T, ठीक है तो T, T को हम लोग क्या T into AST, ठीक है न, तो यह इसका force हो जाएगा, और यह इसका force हो जाएगा, ठीक है कुछ इस आप लोग notes के form में, नीचे से download कर लेना, मैं ऐसे कैसा यहाँ पर, नीचे आपको notes में address कर रहा हो, PDF फायल में, ठीक है न, ठीक है तो अब मैं इसको हटा देता हूँ, और यहाँ पर जो हमारी equation थी, वो आपस में लिख देता हूँ, ठीक है न, तो यहाँ पर हमारी equation क्या थ कि 1 by 2, C into B into KD equal to T into AST, ठीक है, अब इस से हम लोग इस तरीके की equation बनाते हैं, कि हम लोग AST और B को और D को इधनले आते हैं, ठीक है, और इधर में हम लोग बाकी का लिख लेते हैं, K into C divided by 2T, ठीक है न, कुछ इस तरीके की equation हो जाएगी, ठीक है, इसको हम लोग equation number 1 नाम देते हैं, अब यह तो होग equation number 1, अब दूसरी equation किस तरीके से बनेगी, कि हम लोग ने जो diagram बनाया था, ठीक है न, वो diagram आप एक काम करो, आप पहले डाउनलोड कर लो, नीचे से description में से और जो notes दिया हम है, उनको देखना, ठीक है न, तो उनमें जो diagram दिया हुआ, ठीक है, हम लोग यहाँ पे बना लेते हैं, diagram, यह कुछ इस तरीके का diagram था, यह उपर में C था, और नीचे में T by M हम लोग न लिखा था, ठीक है, यह N equal to KD हो गया था, और यह नीचे वाले कितन हो गया, D minus KD, ठीक है, कुछ इस तरीके से, यह हो गया था है, अब देखो, अब यहाँ पे हमको एक और equation मना नहीं, उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यह देखिए, दोनों similar angle triangle है, ठीक है न, इसमें यह angle और यह angle दोनों बराबर आ रहे हैं, ठीक है न, तो यहाँ पे C divided by KD इक्वल टू, अब यह कितना T by M, और divided by, तो लिखेंगे वे इसको हम लोग, 1 by D minus KD लिख देता हूं, मैं, KD, ठीक है, यह कुछ इस तरीके से हो जाता है, और इसको मैं solve करूँगा, तो क्या हो जाएगा, यह T divided by M, और D को बाइल ले रहते हैं, और 1 minus K, यह कुछ इस तरीके की equation हो जाती है, ठीक है न, तो इसको हम लोग किस तरीके से लिखेंगे, अब देखो, इधर में भी D है और इधर में भी D है, तो यह दोनों cancel हो जाएंग ठीक है, यह फिर इसको हम लोग अब K के form में लिख देंगे, पूरा, तो अब यह हो जाएगा, पूरा इधर M, C, minus M, C, K, equal to K, T, ठीक है, और हम लोग वापस K के format में इसको लिखेंगे, तो किस तरीके से यह बन जाएगा, अब यह इधर चला जाएगा, तो इधर में कित बन जाएगा, M, C, equal to K, T, plus M, C, K, ठीक है, और यहाँ इसमें से हम लोग M बहान निकाल लेते हैं, ठीक है, सोरी M नहीं, K बहान निकाल लेते हैं, तो क्या बज़ेगा अंदर T, plus M, C, ठीक है ना, तो यह फिर M, C, plus T, जो भी आप लोग लिखे, K, equal to, अब क्या हो जाएग M, C, plus T, ठीक है, इसको और यह कल लेते हैं, हम लोग, तो अब हम लोग यह पूरा नीचे चल लेके चल जाते हैं, M, C, को भी हम लोग नीचे लेके चल जाएगे, तो क्या बनेगा यह, 1, divided by M, C, plus T, plus M, C, ठीक है, यही बनेगा, इसको cancel करेंगे, तो फिर यह अगली question हमारी बन जाती, 1, divided by 1, plus, इसको मैं 1, by M, into T, by C, लिख देता हूँ, ठीक है, और यह जो T, by C है, इसको मैं लिख लेता हूँ, stress ratio, और इसको नाम जा देता हूँ, मैं R, ठीक है न, इसको भी हम लोग short form में कल लेते हैं, ठीक है न, तो देखने में आसान हो जाएगे हैं हमारी equation, ठीक है न, कुछ इस तरीके से, 1, divided by 1, plus, R, divided by M, तो यहाँ पे R क्या है, R, equal to T, by C, इसको हम लोग बोलते हैं, stress ratio, ठीक है न, तो अब देखो हमको, अभी हम लोगों ने equation निका लिए, कुछ इस फार्म में, अब हम हम लोग जो हमारा यह जो हम लोगों निकाला था न, अभी कौन सा वाला, यह वाला, यह वाला equation जो निकाला था हम लोगों ने, अब यह हमारा तो क्या है कि एक general equation है, ठीक है न, इसको हम लोग अगर यहाँ पे compression यहाँ पे, permissible tensile stress और perm में अगर लिखे हम लोग, तो उसको ह हम लोग sigma cbc के term में लिखते हैं ठीक है न और जो हमारा T है उसको हम लोग sigma st के term में लिखते हैं ठीक है जो हमारा K है वो कैसी बन जाता है क्योंकि ए क्रीटिकल सेक्शन होता है critical मतलब balance section ठीक है न जहां पे resultant force बिल्कुल 0 होता है तो वो critical section हो जाता है कि k equal to क्या बन जाएगा यह है m और c को sigma cbc लिख देते हैं ठीक है और यहाँ नीचे में m sigma cbc plus sigma st ठीक है इसको भी हम लोग एक equation नाम देते हैं यहाँ पर equation हो जाएगी यह इसको हम लोग 2 नाम देते हैं equation number 2 ठीक है इसको sorry इसको हम लोग equation number 2 नाम देंगें ठीक है न यह वाली ठीक है न तो हमने यह लिखा यह तो होगी k की value ठीक है अब एक और क्या है हमारे पास में n equal to kd तो n equal to kd है तो इसको हम लोग n sorry n c equal to kcd हो गया तो अब इसको हम लोग k की value यहाँ पर put करें यह kc की value होगे हमारी तो kc की value हम लोग यहाँ पर put करें तो क्या बन जाएगा तो kc into m sigma cbc divided by m sigma cbc plus sigma st ठीक है न यह kc की value होगी और into यहाँ पर d ठीक है तो वापस से देखो यहाँ पर हम लोग वापस से इसको वापस stress ratio की term में हम लोग लिखेंगे तो किस तरीके से बन जाएगा अब इसको हम लोग solve करेंगे तो वापस देखो कौन से value आजाएगी जो हम लोगो ने भी निका इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं 1 divided by 1 plus rc divided by m into d हम लोग लिखेंगे लेते हैं इसको ठीक है न और वापस से rc क्या हो जाएगा sigma st divided by sigma cbc ठीक है ना rc equal to sigma st divided by sigma cbc यहाँ पर हमारा वापस से stress ratio हो जाएगा ठीक है तो यह सारी हम लोगों ने जो भी मातापच्ची करी है यह क्या करने के लिए कि हम लोगों ने k की value यहाँ पर हम लोगों निकाली है तो जब हमारे पास में k होगा तो हम लोग वापस depth से उसको multiply कर कि एक बार हम लोगों ने k की value जब निकाल ली ठीक है ना तो फिर हम लोग क्या करेंगे कि उसकी जो value को हम लोग d से multiply करेंगे तो हमारा neutral axis निकल के आ जाएगा ठीक है उसकी depth कि इतनी है वो निकल के आ जाएगी n equal to kd हो गया तो k into उसको d से multiply करेंगे अब k कैसे निकलेगा अब यहाँ पर r divided by m डायरेक्ट यही है r divided by m तो यहाँ पर stress divided by strain का हम लोगों को सोरी जो sigma cbc इसका हम लोगों को ratio निकालना है modular ratio हमारे पास में होगा तो हम लोग easily निकाल सकते हैं ठीक है na k की value ठीक है अब यह सारी चीज़े कहाँ से मिले कि हम लोगों को यह भी हम लोग आगे पड़ेंगे ठीक है na तो अब यह पहला case यह थे कि हम लोगों ने जो equation solve की वो हमारा case क्या था पहले हम लोगों ने discuss नहीं किया है लेकिन वो case क्या था कि जब हम लोगों को stress और strain मतलब जो हमारे stresses है concrete और still में वो known हो मतलब sigma st और sigma cbc अगर हम लोगों को पता होगा तो हम लोग neutral axis इस तरीके से न निकालना है और हमारे पास में sigma st और sigma cbc की value यह हमारे पास में तो देखो easily निकल जाएगी हमको बस modular ratio पूट करना है sigma cbc और sigma st की value पूट करनी हो और direct निकल जाएगा आप डारेक इससे भी निकाल सकते हैं ठीक है ना यह वाले यह वाले से भी निकाल सकते हैं मतलब को sigma st और sigma cbc पता होना चीए neutral axis हमारा निकालने के लिए दूसरा case क्या होगा अभी वह हम लोग आगे पढ़ें के लेकिन उससे पहले कुछ calculations रही है वह पहले हम लोग solve कर लेते हैं इसको में notes matters कर रहा हूं ठीक है अब लोग देख लीजिएगा अब देखो यह तो हम लोग आने के लिए IS code हमारा जो 456-2000 है 456-2000 जो हमारा code है उसके अंदर M की value दी गई है 280 by 3 sigma cbc ठीक है तो अब जो हमारा पास में equation थी पहले equation क्या थी हमारा पास में Casey की जो equation लिकी थी हम लोगों ने क्या लिकी थी M sigma cbc divided by M sigma cbc plus sigma st ठीक है यह हम लोग लिकी थी तो हमको M sigma cbc की term में हम लोग इसको convert कर लेते हैं तो इसको हम लोग convert करेंगे तो M sigma cbc को इधर लियाएंगे तो हमारा क्या पास में 280 by 3 तो यह कितना निकल के आ जाता है 93.33 यह निकल के आ जाता है ठीक है तो हम लोग इसको 1 divided by की term में हम लोग कर लेते हैं ठीक है इसको इधर कर लेते हैं 1 by इधर में इसको लाएंगे तो यह इससे cancel हो जागा तो 1 plus बसता है ठीक है और sigma st divided by 93.33 ठीक है तो उसकी value क्या निकल के आ जाएगी 0.0107 और sigma st ठीक है ना तो यह इस तरीके से यह complete हो जाता है ठीक है इसको अले का मतलब क्या है कि जो केसी होता है वो कभी भी grade of concrete पर depend नहीं कर रहा है है ना concrete की grade क्या है उस पर depend कर नहीं रहा है बिल्कुल भी ठीक है ना क्योंकि ये sigma st की term में आ गया है पूरा तो ये grade of concrete में डिपेंड करता है नहीं मतलब यहाँ पे stress concrete में stress काने माला है उस्टे कुछ लेना दना है नहीं ठीक है ना तो grade of concrete पे डिपेंड करेगा है नहीं ठीक है मतलब कितना भी हो जाए चाहिए वो एम 15 ग्रेड हो एम 25 वो कोई भी ग्रेड हो उस पर डिपेंड बिल्कुल करेगा ही नहीं ठीक है क्योंकि यह सिग्मा एस्टी की टर्म में हम लोग निकाला तो इससे हम लोग समझ में आए कि भाई यह तो इससा कुछ हमारे कॉंक् ककी स्बीकालते है नहीं आप परशनटेंक अंडचल मे तो इस त हमारे पास में एरिया पिस्तिल है ठीक है हमारे पास में टोटलकि का एकितना एं दीमका डीन टू तो इस दीन टू बे इसको परश्रिब में करेंगे तो 100 ठीक है न तो यह percentage की form में हो गया ठीक है लेकिन अपने जो पिछली equation में निकाला है वो क्या देखा था अभी हम लोगों ने AST BD equal to K into C divided by 2T ठीक है न तो अब यह AST BD की जाएगे हम लोग लिख सकते हैं इसको इस तरीके से तो इसको हम लोग करेंगे तो किस तरीके से लिख सकते हैं हम लोग इसको K into C divided by 2T यह लिख दिया into 100 यह हम लोगों न बना लिया अब इसको हम लोग आगे सोल करेंगे तो हम लोग क्या लिखेंगे इसको इसको लिखेंगे हम लोग 50 C by T इथा लिख देते हैं और के की वैल्यू क्या निखली थी हमारी के की वैल्यू को हम लोग वापस चैंज कर लेते हैं और हम C wa term C और T की term में तो हम लोगों ने क्या निकली ति yam c plus mc plus यह निकाली थी न हम लोगों ने किए की वेल्यू है ना यहां यही निकाली थी तो अब यह हम लोगों ने इस तरह के से इसको चेंज किया और इसको फिर हम लोग लिख सकते हैं 50 mc square इसको हम लोग solve करेंगे उपर उपर को तो 50 mc square और नीचे का कितना हो जाएगा mc t square यहां पर ब्रेकेट है ना नीचे का क्या हो जाएगा t into mc plus t ठीक है यह नीचे का हो जाएगा हम लोगों निकाला तो यह इस तरह के से बनता है अगर हम लोग permissable stresses की टर्म में हम लोग निकालना चाहें तो हम लोग कैसे निकालेंगे इसको बस सिंपल है यहां पर c की जगह पर sigma cbc और t की जगह पर sigma st हम लोग को फूट कर देना है ठीक है ना तो यहां पर यहें 50 M Sigma cbc का स्कायर और यहां पर sigma st into m sigma cbc प्लस sigma st ठीक है ना यहां अपर यहां यहां को काम आईगी आगे हम लोग अभी निकाल रहें ना डिराइव कर रहें हैं यह तरी क्वेशन काम आईगे हम बाल बाल इनको डिराइव करने की ज़रूत नहीं निया हम लोगो क्या करना डायरेक ली यह घ्र essa काली अर्ण कर नष्ञे करना यह जो और कुछ नहीं तो यह थो गया है पहलािया is जिसमें हम लोगो को में किस्टेस और इस्ट्रेस जो आहरे थे हुं लोगों को पता थे मतलब सोरी मतलब जो इस्ट्रेसेस थे हम लोगों को पता थे पॉंक्रिट में कितने आने वाले थे वो और जो इस्टिल में कितने आने वाले थे वो दोनों हम लोगों को पता थे तो उससे हम लोग इस तरीके से हम लोग सारी चीजें निकाल सकते हैं ठीक है न वह थीजिए सिग्मा सिग्मा एस्टी चाहिए हम लोग परसेंटेज कितना आने वाला इस चिल का वह भी हमारा निकल के आ जाएगा ठीक है थे तो यह तो वह भी पहला के सब दूसरा केस क्या कि अगर हमारे पास में अगर डायमेंशन कंपलीटली इनओं लीएographer को टामया पर सेवर करकेस को नोट्स में डाल देता हूं तो अब अब हम लोग बात करेंगे केस नूम-बर 2 की, तो case नूम-बर 2 में क्या कि जब हम लोग को dimensions, जो है beam के वो पता हो, ठीक है न, ठीक है? dimensions of beam are known, तो हम लोग क्या करेंगे हैं? ठीक है न, तो अब देखो यहाँ पर, वापस से हम लोग बनाते हैं, यहाँ पर वो ही, जो हमरा तो एक हैड़ा डाइग्रेम रधोरा बनाता है।ANG अब यहां पर हम लोग क्या करें? अब यसे कि अब यह तो नहीं मना हें हम लोग यह बनाते हैं इसको आच्छे समझ में आएगा आपको कि यहां पर दो जब हम लोगों ने इसको equivalent area के term में इसको convert कर जिया था तो यहाँ पे equivalent area में जब हम लोगों ने convert किया area विस्टिल को तो वो क्या बना M-A-S-T अना M-A-S-T बना यह हमारा neutral axis है ठीक है इसके ऊपर का कितना है हमारा KD और नीचे का कितना है D- KD ठीक है यहाँ तक यहीं तक ही ठीक है ना नीचे नहीं नीचे का तो cover portion आगा है वो कुछ काम का नहीं रहता है हम लोगों को यहाँ तक की dimension ने रहते हैं हमेशा ठीक है और यह यहाँ पर इसका भी यह हो गया और depth इसका हमारा यहाँ से लेकिए यहाँ तक का पूरा depth यह हो गया ठीक है ना तो अब यह तो M-S-T हो गया और यहाँ पर कॉंक्रिट करेंद पूरा आएगा हमारा जो हमारा राक कDelा को पूरा fines यह उसमें खालंओ लुग को एकि ना थिक वर इसकाम आता है तो अब इसको मोवेंटस कल निकाला यह तो इदर का मो मुंक्ट है क्ले क्ली तो ककी ना इसका मोवेंटारी कि इसका मोवेंटस की लिए बराबर होगा तो बराबर होगा तो इधर disp ए आलनोकि कैसे निकलते उससे का belum Va same time निकल अगर से मोवनेटेट तो क्या आएगा डी में टू की के 2 कडीवा टूत हेड़यो टिकेमित इसका यहां किला हम लोग मोमेंट निकाल रहे हैं ठीक है ना मोमेंट निकाला तो आपको पताए ना मोमेंट कैसे निकलता है ठीक है यह निकाला हम लोगों ने अब इधर में हम लोग को में इस टी इंटू यह क्या है डिस्टेंस डी मीनस के डी दी की माइनस के डी इसको वह लोग सोल रहें तो इसको हम लोग few तरेकेς से लिकेंगे अब देखों यह सारा सो औस ऐए जैड में टैंब कर लेते हैं यहाठ अंब इसको हम लोग सब अग्या के स्कोयर इंटो बीडी स्कोयर बाय टू ठीक है यह प्लस एम के डी एस्टी ठीक है यहाँ पर हम लोग सोल करके धर मिला रहे है ना तो एम के डी इंटो एस्टी माइनस एम डी AST और इधर में हम लोगों ने 0 छोड़ दिया ठीक है अब इसको हम लोग AST by BD के form में इसको convert कर ले ठीक है ना ताकि हम लोग इसको equation को और simplify कर सके ठीक है इसको हम लोग percentage आव इस्टिल के टम्ब लिख देंगे ठीक है ना ठीक है ना मतलब वो इसको एक हम लोग मतलब लिख देंगे कुछ भी reinforcement pressure करके हम लोग लिखेंगे इसको तो अब यहां पर देखो यह क्या बन जाएगा k square plus 2k into m into ast divided by bd minus 2m ast divided by bd equal to 0 तो ast bd को हम लोग लिख देंगे p ठीक है ना तो हम लोग इसको मतलब सिंप्ली भाइब करके लिख रहे है तो हम लोग इसको यहां पर पी यह पी धर कुछ भी हम लोग पी डिच चरो पीदेश नाम दे देता है तो यहां पर पी तो हमारे पास में 2 k m और ये P dash हो गया और ये 2 m और ये P dash हो गया equal to 0 अब इसको आगे के से solve करेंगे तो ये देखो quadratic equation है ठीके न और quadratic equation आप लोगों ने पड़ी है कि नहीं पड़ी यह सब ने ठीक है ना बस भूल गए आप लोग आप लोग पोलेश तक आएं तो आपने 12 तो पास करिये होगी तभी तो पोलेश तक आए ना आप लोग तो अब यह क्वाडिटिक एक्विशन क्या है अब यहाँ पर एसे समझ में नहीं आ रही है आपको आप लोगों 4AC divided by 2A इसे निकालते थे ना इसको है ना तो अब यहाँ पर B अब देखो यहाँ पर हमारे केस में B क्या है हमारे केस में यहाँ पर B A क्या है A1 है ठीक है और यहाँ पर B क्या है यहाँ पर जो X की जगे पर K हो गया और यह 2MP जो है वो B हो गया ठीक है और C क्या हो गया यह इसको के के लिख सकते हैं इसको ठीक है ना मलब यह x की वेल्यू हम लोग निकालते हैं आइसको अमलोग x की वेल्यू इस तरीके से निकलती है मैनस b प्लस मैनस b square मैनस 4ac divided by 2 है ठीक है तो अब इसको हम लोग solve करेंगे तो सबसे पहले माइनस b तो माइनस 2 m p dash plus minus under root अब b square मतलब क्या 4 m m square और p dash square ठीक है और plus 4ac मतलब यह plus हो जाएगा यहाँ पे m p dash ठीक है माइनस था तो प्लस हो जाएगा और divided by है यहाँ पे 2 ठीक है इसको थोड़ा और simplify करके हम लोग क्यासे लिख सकते है इसको हम लोग simplify करके लिख सकते है कि टू m p dash प्लस m p dash का square मैनस m p dash तो यह हमारी हो जाएगी यहाँ पे के की वेल्यू ठीक है मतलब क्या पी डेस मतलब क्या था हमारा a st by b d मतलब क्या यह इस form में पूरी convert होगी है कि हमारे पास में अगर हमको a st मतलब बीज उप जी डेप्थ सकते हैं और के की वेल्यू से वापस से याँ तो यहांपे एक प्लस में जो अगर को गल्लीव होती तो पोजिटीव है तो पोजीतिव डेप荃 फिर हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो जो हमारा पॉजिटीव विल्यू आएगा वह अपलोग यहाँ पर लेंगे हमारा किये का वेल्यू ठीक है और उसको फिर हम लोग डी से मेंटिबलाइ कर देंगे तो हमारा जो हमारा डेफ्थ निकल के वह आ जाएगा तो यह दो तरीके से हमारा न्यूटरल एक्सिस का हम लोग करने ञाउने का वेल्य को यहाँ जो अभी हम लोगों को काम आने वाली यह ढगे ठीक है अभी तो हम लोगने 2 का डिजाइन करना चालू इन कहा है अभी तो हम लोग मलड़़ बेसिक सप़ रहे हम लोग लोग बने हैं यह सारे स्वार चीज आप लोगों को सीख ना बहुत अगले वीडियो में हम लोग अगले टोपिक पर बात करेंगे तब तक के लिए नमस्कार